जय माँ सतनमो आदेश, श्री गुरुदेव आदेश, जय माता रा। सभी को नवरात्रि की बहुत बहुत ढेर सारी शुभकामनाएँ और माँ का आशीर्वाद आदेश। जय माँ। माँ दुर्गे, माँ तारा, माँ काली मैया, सभी इष्ट देवी देवताओं की आपके ऊपर कृपा बनी रहे, हमारी ऐसी प्रेरणा है। आज बात करेंगे अष्टमी और सप्तमी जो आ रही है, उन नवरात्रि में आप लोगों के घर में अनेकों चीज़ें पनपती है। आप लोगों को स्वप्न में घबराहट होती है, स्वप्न से उठते हो, मरे हुए व्यक्ति देखते हैं, नेगेटिव एनर्जी का एहसास होता है, पूरी बॉडी जो है वो हील करने के लिए कुछ ना कुछ सोर्स या ज़रिया आपके उसमें मांगती है, ठीक है। तो सप्तमी अष्टमी एक ऐसी मूल व्यवस्था है नवरात्रि की जिसमें आप अपनी पूरी एनर्जी, पूरी का मतलब टोटल एनर्जी, ठीक है, सिर से लेके पाँव तक हील कर सकते हो, घर के परिवारजनों को भी बचा सकते हो, गंदी चीज़ों को बाहर फेंक सकते हो। करना कुछ नहीं है, सप्तमी के दिन आपको तीन जो है लाल वस्त्र लेने हैं, ठीक है, एक एक मीटर के तीन लाल वस्त्र लेने हैं और उसमें हल्दी, एक रुपए का सिक्का, थोड़ा सा सिंदूर, ये तीनों को अपने घर की बाहरी तरफ से पहला अंदर की तरफ से स्पर्श करवाएँ, हर एक दीवार से, फिर बाहर की तरफ से। और रात्रि के समय इसको किसी जलते हुए, किसी भी जलती हुई अग्नि कहीं दूर जंगल में अगर जल रही हो वहाँ फेंक दे, या फिर चलते पानी में बहा दें, या हो सके तो किसी पेड़ के नीचे गाड़ दे, ऐसा पेड़ जहाँ कोई आता जाता ना हो, ठीक है, ऐसे फेंके ना कहीं, ठीक है। ये तुरंत परिणाम करने वाली चीज़ें हैं और अच्छी चीज़ भी है, सरल है, कार्य को सफल करती है। आपके बाधित कार्य भी होंगे वो भी ये बनाएगी, ठीक है। एक तो हो गया ये। अब दूसरा आ गया कि आपके पास पंडित का जो खर्च है उस दिन आप नहीं करवा सकते और आप चाहते हो कि आप साधक के रूप में हो तो आप खुद हवन करना चाहते हो, तो इसके लिए क्या करना है कि सबसे पहला तो सप्तमी का हवन नहीं होगा, इसमें अष्टमी का हवन मेन रहेगा आपका, ठीक है। चाहे कोई भगत हो साधक हो ये कर सकता है, ऐसी कोई इसमें बड़ी बात नहीं है। सप्तशती पाठ का एक गूगल पे भी खोलोगे वो पूरा विधि विधान आता है। अब करना क्या है कि पहला तो पांच नारियल, ठीक है, पानी वाले, इसके साथ रंगोली बनानी है माँ की, हवन कुंड के आसपास थोड़ा गोबर लेपन करना है, ठीक है। घर में कर रहे हो तो भी अच्छा है, घर में भी गोबर थोड़ा सा लगा लें बाहरी तरफ से, ठीक है।
आ, इसके उपरांत आप माँ सप्तशती का पाठ कर सकते हो। अब सप्तशती का पाठ कैसे करें कि मान लो पहला अंतरा है, ठीक है, तो उसमें आपको जो पहला वो पूरा वर्ड है, ठीक है, अब जैसे मान लो ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली कपालिनी दुर्गा क्षमा शिवा धात्री स्वाहा स्वधा नमोस्तुते, तो ये पूरा करने के बाद आहुति दीजिए, ठीक है। घी की दीजिए या हो सके हवन सामग्री का जो पैकेट आता है उसकी दीजिए, ठीक है। तीन दीजिए, एक दीजिए, आपकी इच्छा पे, ठीक है। गंगा जल का छिड़काव भी बीच बीच में डालते रहें, ठीक है। आ, दूसरा आपका ये रहेगा कि आप ये जो हवन करो, हवन के बाद आप कन्याओं को भोजन करवाएं। कन्याओं को भोजन कैसे करवाना है, नौ कन्या हो, छः हो, तीन हो, ठीक है। घर पे भोजन करवाएं, बाहर भोजन ना करवाएं, घर पे करवाएं। यदि आपके व्रत है, उपवास अगर चल रहा है तो भी ठीक है। इससे क्या होगा कि आप उनको जो खाना दोगे, खाना के बाद उनको माँ का जो सिंदूर रहता है, सुहागी जिसको हम कहते हैं, वो भी दीजिए, ठीक है। इसके साथ साथ सुहागी के साथ आप उनको दक्षिणाएं दें, बीस बीस, दस दस, ग्यारह ग्यारह, जो भी आपको ठीक लगे आप दीजिए, ठीक है। और उनसे आशीर्वाद लीजिए, ठीक है। आशीर्वाद लीजिए और आशीर्वाद में कहिए कि हे माँ, मेरी जो भी कामना है, इच्छा पूर्ति है, जो भी आपको लगे वो मांगे उनसे, ठीक है। उनके चरणों को स्पर्श करे, बच्चों में भगवान होता है, ठीक है। दूसरा, आपने हम लोग प्रयास कर रहे हैं कि चैनल को कैसे ना कैसे करके किसी न किसी तरह से आगे पहुंचाया जाए, तो इसके लिए आप लोगों को साथ देना पड़ेगा। लोगों से सब्सक्राइब करने के लिए बहुत सी मैंने रिक्वेस्ट की, बहुत से लोग जुड़े भी, ऐसा भी नहीं है। शॉर्ट वीडियोस में काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्ड मुझे मिला, लोगों ने बढ़ चढ़ के उस पर व्यूज़ किया मेरे शॉर्ट वीडियोस पे, ठीक है। एक वीडियोस वन के क्रॉस कर गया था मेरा, ठीक है। देखिए, ये चैनल मैंने किसी इस चीज़ के लिए नहीं बनाया है कि हाँ मुझे कुछ ऐसा कंटेंट देना है। सिंपल सी बात ये है कि मनुष्य जो है वो किसी न किसी तरह से आध्यात्मिक एक जड़ों से जुड़ा हुआ है, छोटी से छोटी जड़ों, चाहे वो माने चाहे ना माने, उसमें हमें कोई दिक्कत नहीं है। ये व्यवस्था ऐसी है कि आप डेली फ़ोन चलाते हो तो पाँच मिनट आप दस मिनट आप स्पिरिचुअलिटी देखोगे भी तो भी आपको वही पुण्य प्राप्त होगा जो एक करने वाले को होता है, क्योंकि कर्म करने से ज़्यादा देखना भी उतना ही फलित करता है जितना आपको हाथों से ये करना है, ठीक है। तो ये चीज़ रहेगी इसमें कि आप लोग इन चीज़ों को समझें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इसके साथ साथ लोगों से भी शेयर करवाएं, ठीक है।
ये कोई बहुत बड़ी विधाएँ नहीं है कि हाँ आप भी इसी तरह से करें, मगर आपके लिए नॉलेज की चीज़ें है किसी भी तरह से, ठीक है। अब नवरात्रि में यदि किसी ने जौ वगैरह अपने रखे हैं, ठीक है, तो उनको पानी की तरफ बहाएँ, ठीक है। शहरों में रहते तो भी पानी की तरफ बहाएँ, किसी नाले में ना फेंके, गंदी जगहों पे ना फेंके, ठीक है, पहले ही बता दे रहा हूँ। दूसरा, नवरात्रि के बाद क्या करें, तो नवरात्रि के बाद आप एक सिंपल सा ये रहेगा कि डेली डेली का पंद्रह मिनट का शिव पंचाक्षरी मंत्र का जाप करें, पंद्रह मिनट ओनली। ये क्यों बोल रहा हूँ, उसके पीछे कारक ये कि पंचाक्षरी मंत्र जो है वो संपुट हुआ हुआ स्वयं संपुट है, उसमें करने की ज़रूरत ही नहीं है। वो आपको इस साधना का डबल लाभ देगा। इष्ट जो है उनका भी ले सकते हो आप, ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। बड़े साधक जो है अष्टमी और सप्तमी के दिन यदि रात्रि में हवन करना चाहे तो कर सकते हैं, ठीक है। उसमें विधान ये रहेगा, त्रिकुंड आपका हवन रहेगा, ठीक है। त्रिकुंड आपका हवन रहने के उपरांत आप अगर माँ काली के उपासक हो तो आपका जो भी बीजाक्षर है, गुरु मंत्र है, वो चलेगा। गुरु मंत्र के बाद आपकी इक्कीस माला, इकतालीस माला, मैक्सिमम तो इक्कीस माला से ऊपर ही रहना चाहिए आपका, ठीक है। दुर्गा सप्तशती का पाठ करें, रात्रि सूक्तम तांत्रोक्त विधि से करें, ठीक है, यदि आप चाहे तो। आ, दूसरा इसमें ये कर सकते हो आप कि देखो माँ भवतारिणी, उसने किसी का बुरा करना नहीं किया है, तो आप लोग बढ़ चढ़ के अगर इन चीज़ों को करोगे, आपको कोई ऐसा तो नहीं है कि हाँ वो बलि मांग रही है आपसे, ये सारी थोड़ी ढकियानोसी बातें हैं, मैं तो मानता हूँ, ठीक है, ऐसा नहीं है। लोगों का मानना है कि हाँ जी वो माँ तो बलि मांगती है, ऐसा नहीं है भाई। बलि विधान जो है वो प्रेत तो उसमें आता है, दूसरा जो माँ के गणों के लिए है वो उसमें जाता है, बाकी कुछ नहीं होता है, ठीक है। हम लोगों को भी इतना टाइम हो चुका है इन लाइन में, आठ साल के करीब मुझे हो चला है इस लाइन में, तो इतना तो अनुभवित हो ही जाता है एक साधक को। कुछ आप जीवन में बदल के करिएगा तो आपके लिए भी अच्छा है, ठीक है, उसमें मेरे अकेले का फ़ायदा नहीं है। नवरात्रि क्यों महत्वपूर्ण है प्रत्येक जीवन में, प्रत्येक के जीवन में होने चाहिए। इससे आपको ऊर्जाएँ मिलती है। ऊर्जा कैसी? एक तो देखो शारीरिक आपको बल मिल रहा है, समझ रहे हो, और एक आपको मानसिक भी मिल रहा है, तनाव से भी मुक्ति मिल रही है ना। डेली का आप काम करते हो, डेली नोट छापते हो, ठीक है, तो डेली नोट छापने के बाद रात्रि का समय होता है। अरे पंद्रह मिनट, बीस मिनट तो आदमी बैठ ही सकता है। मोबाइल के सामने कितना देर बैठते हो आप लोग? तो इतना समय मत कीजिए, ये समय गंवाए ना, को समझे। कुछ लोग बोलते हैं हमें बूढ़े होने पे जाप करना शुरू करना है, माला अभी क्यों ली तुमने? तो सीधी सी बात ये है भैया, बूढ़े होने पे बहुत कुछ आदमी सोचता है, मगर उस टाइम पे क्या होता है कि यमराज जी जो है उनका पैरा लग जाता है, और फिर जब दांत उतर जाते हैं तो फिर तो राम की जगह आम ही बोला जाता है, ठीक है। तो ऐसी व्यवस्था ना बनाए, अभी समय है, ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं है किसी का भी। ईश्वर का नाम सत्य है, बाकी इससे ऊपर कुछ भी नहीं। अजर अमर ईश्वर अविनाशी, तू कल्याणमयी करी माँ, ठीक है। ये कल्याण करने वाली है, सभी को देने वाली है, सभी के दुखों को हरने वाली है माँ। सबका कल्याण करना, सभी को आशीर्वाद प्रदान करना। नवरात्रि की सभी को एक बार फिर से ढेर सारी शुभकामनाएं। हिमालय तारापीठ मेरे गुरुदेव जी के आदेश से आप सभी साधु संत भगत साधक जितने भी हैं उन सभी को मेरा प्यार भरा आदेश आदेश आदेश। जय तारा।